हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं all exams hub चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किसी भी फॉर्म में अगर आपको फ़ोटो बनाने में कोई भी किसी भी तरह की दिक्कत आ रही हो, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी का, किसी भी कॉलेज का, किसी भी तरीके का फॉर्म हो या फिर किसी भी अदर चीज़ का फॉर्म आप फिल कर रहे हो, वहाँ पर अगर आपको ज़रूरत पड़ती है कि फ़ोटो आपको बनानी है और जिस पिक्सल में आपसे कहा जाता है उस पिक्सल की फ़ोटो आपको बनानी है, तो बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है। मेरे पास कल कमेंट भी आया था, स्पेशली वैसे तो मैंने इस यूनिवर्सिटी का जो प्रोसेस है, एप्लीकेशन प्रोसेस, उसके बारे में वीडियो बनाने के लिए ये मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन फ़िलहाल आप किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी कॉलेज के फॉर्म में ये अप्लाई कर सकते हैं। तो फ़िलहाल ये चार दिन पहले हमने एक वीडियो बनाया था महाराजा सुहेल देव स्टेट यूनिवर्सिटी आजमगढ़ की, यहाँ से रिक्रूटमेंट स्टार्ट हुए हैं और इसका वीडियो हमने प्रॉपर बना रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर के Teaching Vacancies वाले प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हैं जो दिक्कत आ रही है वो ये है कि यहाँ पर फोटोग्राफ देखिए लिखा हुआ है 200 बाई 200, तो ये 200 बाई 200 पिक्सल्स हैं, ठीक है। इस पिक्सल में आपको फ़ोटो बनाना है। अब बहुत सारे लोग इस पिक्सल में फ़ोटो नहीं बना पा रहे हैं, फ़ोटो बना भी रहे हैं तो वो अपलोड नहीं हो रही है। तो जो भी इशू आ रहा है उसको हम आज क्लियर करने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर एक बार अपलोड करके भी देखेंगे कि वाकई में फ़ोटो अपलोड हो भी रही है या नहीं हो रही है। हमारे पास देखिए एक फ़ोटो है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं, ये एक रिक्रूटमेंट जो इसका वीडियो भी हमने कल ही बनाया था आपके सामने, देवभूमि यूनिवर्सिटी का। यही पिक्चर को हम एज ए एग्जांपल ले लेते हैं और सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि इसका पिक्सल आपको कैसे चेक करना है। तो पिक्सल आप चेक कर सकते हैं जब आप इस फोटो के ऊपर जब कर्सर को लेकर के जाते हैं तो यहाँ पर देखिए आपके सामने इसकी इन्फॉर्मेशन आ जाती है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, पहले इसके कॉर्नर पर लेकर के यहाँ जब जाते हैं तो देखिए आइटम टाइप जेपीजी फाइल दिखा रहा है, डायमेंशंस जो लिखी हुई है यही आपका पिक्सल है, triple five into four one four ये आपका पिक्सल है। अब चाहें तो आप इसको दूसरी तरह से भी देख सकते हैं, इस पर राइट क्लिक करिए और इसको ओपन विथ करके आप चले जाइए डायरेक्टली पेंट के थ्रू। इसको पेंट के थ्रू ओपन कर लीजिए, ये आपके सामने पेंट के थ्रू ओपन हो गया है और इसी के थ्रू ही हम आपको पिक्सल्स बना करके दिखाएंगे एकदम परफेक्टली, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जब आप यहाँ पे चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक resize का बटन दिखाई देता है ऊपर, यहाँ पे इस पर आपको क्लिक करना है। resize पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पिक्सल्स का, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको हॉरिजॉन्टल पिक्सल इसका दिख जाएगा जो कि ट्रिपल फाइव है और फोर वन फोर है जो कि मैंने आपको दिखाया। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले पिक्सल बनाने के लिए यहाँ पर जो नीचे चेक बॉक्स होता है इस चेक बॉक्स को अनचेक कर दीजिए, मतलब इस पर से टिक हटा दीजिए। ये हमने टिक हटा दिया। टिक हटाने के बाद यहाँ पर आपको डालना होगा 200 और इसी तरह से यहाँ पर आपको नीचे वर्टिकल में भी 200 डालना होगा। जब आप ये डाल देंगे और उसके बाद ओके करेंगे तो आपके सामने ये देखिए ये पिक्चर 200 बाई 200 पिक्सल में हो गई है। अब इसको हम क्या करते हैं, इसको एज it is हम सेव पर क्लिक कर लेते हैं। अगर आप इसको दूसरे नाम से सेव करना चाहते हैं तो सेव एज करके और इसमें जिस फॉर्मेट में आप सेव करना चाहते हैं PNG, JPEG, जो भी आपको फॉर्मेट में सेव करनी है, जेपीई, जेपीजी में करनी है तो ऑलरेडी जेपीजी में ही इमेज थी तो हमने उसको डायरेक्टली सेव कर दिया। अब हम इसको यहाँ से कट कर देते हैं। कट, कट करने के बाद अब आप देख सकते हैं इसका जो पिक्सल है वो 200 बाय 200 हो चुका है, ये देखिए आपके सामने, और 29 के बी की ये फाइल हो गई है। अब हम डायरेक्टली जाते हैं पोर्टल पर और यहाँ पर ब्राउज़ पर जा करके और यहाँ पर हम ब्राउज़ पे क्लिक करेंगे और डाउनलोड्स में जहाँ भी हमारी फाइल पड़ी हुई है वहाँ पर जा करके उसको फाइंड करेंगे। तो हमने ब्राउज़ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पर आप देखेंगे ये जो फ़ोटो पड़ी हुई थी इस पर हम क्लिक कर लेंगे और इसको करेंगे ओपन। ठीक, तो यहाँ पर ये देखिए ये फ़ोटो फ़िलहाल तो अपलोड हो चुकी है, लेकिन अब ये आ, पता कैसे चलेगा कि ये फ़ोटो वाकई में अपलोड हुई भी है या नहीं, इसके लिए हमें इस फॉर्म को पूरा भर करके देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं आपके सामने पूरा फॉर्म फिल कर करके नहीं दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मेरा प्रोसेस जो मेन पर्पस जो था इस वीडियो को बनाने का वो ये था कि आपकी फ़ोटो यहाँ पर अपलोड हो जाए और किस तरह से आपको परफेक्ट पिक्सल में फ़ोटो बनानी है वो मैंने आपको बता दिया। तो कभी भी आपको ज़रूरत पड़े, अगर कहा गया है कि आपको इतने पिक्सल में फ़ोटो बनानी है तो आपको इसी एप्लीकेशन का यूज़ करना है जो आपके सिस्टम में ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड होती है। अगर आपके सिस्टम पे विंडोज़ है तो आपको बस डायरेक्टली फ़ोटो को ओपन विद पेंट पे जाना है और यहाँ से जा करके जिस भी पिक्सल में आप बनाना चाहें उसको बना सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो क्लियर होगा, जो भी बात इसमें बताई गई है वो आपको क्लियरली समझ में आ गई होगी। तो एक बार आप ज़रूर से ट्राई करके देखें। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है फ़ोटो बनाने में, अपलोड करने में, तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं फिर से आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का या कोई दूसरा तरीका मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, अगली वैकेंसी, PhD admission या फिर किसी अपडेट के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।